Hi everyone, welcome to study IQ. Friends, आप लोगों ने एक न्यूज़ तो सुना ही होगा कि रिसेंटली जो rohingyas माइग्रेट करके आए, government is now planning to let them settled, even they are allotting flats to them. आपने एक काफी पॉपुलर ट्वीट तो देखा ही होगा। ट्वीट में आपको एक बार दिखा देता हूं, फिर उसके ऊपर बात करते हैं। आप लोगों की राय बहुत जरूरी हो जाती है कि what is your personal vision on this particular thinking, on this particular issue. तो ट्वीट ये था कि हमारे हरदीप सिंह पुरी जो हमारे मिनिस्टर हैं, हाउसिंग मिनिस्टर, उन्होंने बोला India has always welcome those who have sought refugee in the country. In a landmark decision, all the Rohingyas refugees will be shifted to EWS flats in the Bakkarwala region of Delhi. मतलब we are allotting flats to them. ठीक है। Now what do you think? What is your vision? Do you support this? I am watching your comment. I just want to know from you itself कि what can be the better solution for it. And even in the session we will analyze कि हमारे पास क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं refugees के लिए, कि india किस एक्ट से refugees को गवर्न करता है, इसके अलावा हमारे पास क्या ऑप्शंस हैं और refugee का कैसे बर्डन india के रिसोर्सेज को हैम्पर कर सकता है। डेफिनेटली आप लोगों का जो राय होगा वो काफी इंपॉर्टेंट है। कमेंट सेक्शन में आपका देखता रहूंगा, आप लोगों की राय इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो सवाल आता है कि refugee होते कौन और क्या रीजन होता है refugee के आने का। देखो, बेसिक चीज होगी without documentation, without any formalities, if someone is migrating, तो फिर ये क्या होगा, बेसिकली एक refugee की कैटेगरी आती है। ना काफी सारे रीजन हो सकते हैं। एक हो सकता है एट्रोसिटीज, एक हो सकता है आपके एट्रोसिटीज। मनीष का कहना कि एथिकली ये यस है, मनीष का तो एथिकली यस आंसर आया है, बाकी लोगों को क्या मानना है उसको भी बताते रहिए। मैं आप लोगों के कमेंट जरूर देखता रहूंगा, क्योंकि आज का मुद्दा सिर्फ हमारे लिए नहीं, सिर्फ मेरे लिए ही नहीं, हमारे पूरे इंडियन कम्युनिटी के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। That's why आप लोगों का पार्टिसिपेशन is equally important और जो कि हम यहाँ पे लेके रहेंगे। जी हाँ, तो सवाल यह आता है कि रीजन क्या होते हैं समवन बिकम refugee. लाइक अगर rohingyas की बात करते हैं तो मिलिट्री एट्रोसिटीज म्यांमार के अंदर उनके साथ में जो हुई, एथनिसिटी इश्यूज जो आपके पास देखने को मिले, ये कुछ कारण होते हैं। इसके अलावा इवन ये भी होता है कि किसी कंट्री की इकोनॉमिकल डेवलपमेंट अच्छी ना हो, मतलब उनके पास में फोर्सफुली माइग्रेट करने के अलावा कोई ऑप्शन ही नहीं बचा हो। इसके अलावा कुछ नेचुरल रीजंस भी हो सकते हैं जिनकी वजह से एक कंट्री के अंदर लोग दूसरी कंट्री में इलीगली माइग्रेट कर जाते हैं। बट स्टिल क्वेश्चन आज का ये है कि अगर इस तरीके से हम हमारे रिसोर्सेज को दूसरे को अलॉट करते हैं तो what about the Indian population? Indian population का उस टाइम पे क्या होगा, what is going to the scenario with the Indian population, इसको हम जानने की कोशिश करेंगे। इस सेशन की पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए आप Telegram channel Kapil Bhardwaj official को ज्वाइन कर सकते हैं, और अगर मुझसे बात करनी है या अपना पर्सनल विजन है जो आप कमेंट में नहीं बताना चाहते, वो आप यहां पे मेरे को कपिल भारद्वाज ऑफिशियल पे बता सकते हैं, राइट। चलिए, तो बेसिकली सबसे पहले सवाल आता है कि refugee हमने देखा कि कौन होता है। सवाल ये आता है कि india के अंदर refugee की प्रोटेक्शन के लिए क्या एक्ट देखने को मिलता है।
देखिए, refugee कोई india की प्रॉब्लम तो है नहीं, generally it is a international problem. और अगर ये इंटरनेशनल प्रॉब्लम है तो मुझे देखने को मिलता है यहाँ पे आपका यूनाइटेड नेशन का एक refugee कन्वेंशन 1951, और india ने बोला कि india रेस्पेक्ट करता है, फॉलो करता है refugee कन्वेंशन 1951। बट आप लोग बताइए, क्या हम इसके सिग्नेटरी हैं? सबसे पहले तो सवाल ये आता है, क्योंकि अगर हम इसके सिग्नेटरी हैं तो हमारे ऊपर बाइंडिंग हो जाता है मॉरली भी कि हम इसको फॉलो करें। बट राइट there India का जब सवाल आता है तो सबसे पहली चीज इंपॉर्टेंट आपके Prelims exam के लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाती है कि आपका यूएन refugee फॉर कन्वेंशन 1951 का india सिग्नेटरी नहीं है। बट स्टिल india ने बोला है कि हम refugees को राइट की प्रोटेक्शन करेंगे, refugees को बेसिकली सेटल करने की बात करेंगे। तो राइट देयर हम देखते हैं कि एक refugee अगर आपके बेसिकली माइग्रेट करते हैं, india में आते हैं या किसी भी कंट्री में, तो india के स्पेसिफिकली हम बात कर लेते हैं, india में उनको कैसे ट्रीट किया जाता है। राइट देयर अगर कोई refugee आता है तो हमारे पास एक एक्ट होता है पासपोर्ट एक्ट 1920, जिसको हम फॉलो करते हैं। हालांकि इसके अलावा भी एक्ट होते हैं, सेशन के आगे बढ़ने पे हम देखेंगे और क्या-क्या ऐसे एक्ट हैं जिनके प्रोविजन आपके refugee से कहीं ना कहीं कॉरिलेट करते हैं या फिर हम उस मैटर से डील कर सकते हैं जो refugee से रिलेटेड यहाँ पे देखने को मिलता है। राइट है मेरे पास पासपोर्ट एक्ट 1920 देखने को मिलता है, जिसके अकॉर्डिंग क्या बताया जाता है कि अगर समवन is refugee तो उसके साथ में किस तरह का ट्रीटमेंट होगा। ट्रीटमेंट ये होगा कि बेसिकली जैसा कि आपको पता है कि right to appear before the court ये सबके पास में राइट होता है। india के अंदर जब भी प्रोटेक्शन ऑफ फंडामेंटल राइट्स की बात आती है तो कुछ राइट्स ऐसे होते हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ किसको दिए जाते हैं, इंडियन सिटीजन्स को, और कुछ राइट मेरे पास ऐसे हैं जो कि हर किसी को दिए जाते हैं। क्या आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं ऐसे कौन से आर्टिकल हैं जो सभी को मिलते हैं, ऐसे कौन से फंडामेंटल राइट हमारे आर्टिकल्स में देखने को मिलते हैं जो कि सभी को अलॉट किए जाते हैं, और कुछ ऐसे भी बताइए जो कि हमारे सिर्फ सिटीजन्स को ही दिए जाते हैं, that you have to tell me. So right here मुझे पता लगता है कि if someone is refugee even that person have the right to be produced before the court, मतलब पुलिस उसको अपने आप से ट्रीट नहीं कर सकती। राइट ये भी है उस पर्सन का, इंडिविजुअल का, कि उसको कोर्ट के सामने ले जाया जाए। अब जब कोर्ट के सामने ले जाते हैं तो फिर क्या देखने को मिलता है, the next sequence is going to be about they will be deported once the state will confirm. Right here court कुछ डिसीजन देगा, ऑब्वियसली एविडेंस के बेस पे कोर्ट ने जो भी डिसीजन दिया, अभी क्या होगा, उसको डिपोर्ट करने का आदेश दिया जाएगा, ऑर्डर होगा डिपोर्ट करने का अगर ऑर्डर हुआ, otherwise there is a punishment provision as well. लेकिन अगर कोर्ट बोलता है उसको डिपोर्ट किया जाए तो फिर आपके ओरिजिन स्टेट से, फॉर एग्जांपल जैसे rohingyas हैं तो म्यांमार से बात की जाएगी कि आपके सिटीजन है, इनको डिपोर्ट किया जाएगा, एनी how आपको एडमिट करना है। सो राइट here मुझे पता लगता है कि उनको डिपोर्ट के लिए बेसिकली ओरिजिन नेशन से बात करनी पड़ेगी। उसके बाद क्या देखने को मिलता है, उसके बाद मुझे पता लगता है कि ये जो राइट है that is along with the state union government, हमारी स्टेट गवर्नमेंट के पास भी राइट है, उनके पास भी प्रोविजन है कि वो भी क्या कर सकते हैं, डिपोर्ट कर सकते हैं। तो इंपॉर्टेंट चीजें मुझे देखने को मिलती हैं कि पहले तो आपका उनको कोर्ट के सामने प्रोड्यूस करने का राइट है, and definitely second important thing is state and union territory दोनों के पास में राइट है to basically execute this particular process. Now important thing क्या निकल के आती है, india की एक्ट की बात, ये आपके Prelims के अंदर डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि india के अंदर ऐसे कौन से कौन से एक्ट हैं that are dealing with the refugee provisions. तो india के अंदर एक्ट आपको नजर आता है foreigners act 1947, Registration of Foreigners Act 1939, the Passport Entry into the India Act 1920 and the Citizenship Act 1955. These are the four act जो कि डील करते हैं someone if coming from the other nation, चाहे वो refugee हो या फिर वो लीगली माइग्रेट किया हो, तो भी ये कॉलम जो है, ये क्लॉज जो है वो उससे डील करते हैं। इन चारों को याद रखना, प्रोबेबिलिटी 99% है कि आपके प्री के अंदर क्वेश्चन इससे देखने को मिल सकता है। अब सवाल क्या नजर आता है? सवाल ये है कि जब हम refugees की बात करते हैं तो डेफिनेटली मुझे नजर आता है कि जब india के refugee के अंदर देखेंगे तो काफी सारा बर्डन है। आप कुछ एग्जाम्पल बताइए मुझे, म्यांमार के अलावा भी ऐसे कितने कंट्रीज हैं जहां से refugee india में आते हैं? सर्टेनली काफी सारे refugee अलग-अलग कंट्रीज से india में देखने को मिलते हैं। अगर आप यहाँ पे एक बार नजर डालेंगे तो आपको पता लगेगा top 10 forcibly displaced hosting countries की अगर हम बात करूं तो सबसे पहले नंबर आता है Syria of Republic of Syria का, फिर कोलंबिया का, फिर इराक है, DRC Democratic Republic of Congo, फिर आपके पास Pakistan, Sudan, South Sudan, Turkey, Afghanistan and Nigeria. तो ये सीक्वेंस देखने को मिलती है। तो राइट देयर मुझे पता लगता है कि there lot of number of people या लॉट ऑफ कंट्रीज जहां से इलीगल माइग्रेंट जो है वो दूसरी कंट्रीज में जाते हैं। Reason can be anything. Even आने वाले टाइम पे हो सकता है अफगानिस्तान से भी माइग्रेंट जो है वो india के अंदर आते हुए नजर आए। सवाल ये नजर आता है कि अगर ऐसा हम करते हैं तो india के ऊपर क्या बर्डन नजर आता है? तो डेफिनेटली सबसे पहली चीज जो india के ऊपर बर्डन का काम करती है वो होगी हमारे पास कि refugees जो है आपका वो बेसिकली क्या करते हैं, प्रोलॉन्ग्ड स्टे जो है आपकी कंट्रीज में करते हैं। और फाइनली क्या होता है, कई बार देखने को मिलता है कि फाइनली कंट्री इतना लंबा रहने के बाद में उनको सिटीजनशिप अलॉट कर देती है। आपको भी पता होगा, ऐसे कुछ एग्जाम्पल आप दे पाएंगे क्या जहां पे कुछ refugees अपना मतलब कुछ लोग refugee के तौर पे आए लेकिन उनको india में सिटीजनशिप मिली? क्या आप कुछ एग्जाम्पल दे पाएंगे? क्या आप एनआरसी के बारे में अवेयर हैं? और अगर नहीं है तो यहाँ पे मुद्दा एनआरसी का भी आ जाता है जिसके बारे में पढ़ना आपको जरूरी हो जाता है। तो डेफिनेटली पहली चीज तो उनको आपका सिटीजन दिया जाता है, सिटीजनशिप का एक्ट जो है वो उनको प्रोवाइड कर दिया जाता है समटाइम। और अगर ऐसा होगा तो automatically this will severely impact the local population. Like earlier Assam में हम एनआरसी की बात कर रहे थे, मणिपुर में बात चल रही है। सो डेफिनेटली मुझे पता लगता है कि अगर इस तरीके से आपकी लोकल पॉपुलेशन जो है वो डिस्टर्ब होती है, उनका कल्चर जो है वहां पे डिस्टर्ब देखने को मिलता है। दूसरा, एक इंटेंसिव लाइब्रेरी, राइवलरी जो है वो शुरू हो जाती है लोकल्स के बीच में और माइग्रेंट के बीच में। जो refugees हैं बेसिकली नॉट माइग्रेंट, refugees जो हैं आपके और लोकल्स हैं उनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिलता है। आइडिया का कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है, रिसोर्सेज डिस्ट्रीब्यूशन का कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है, इंटरेस्ट का कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है, या फिर एथनिकल कॉन्फ्लिक्ट भी हो सकता है। But yes, it lead to the discrimination, it lead to a discrimination into the society which can increase the number of crimes as well. That is also one of the possibility. Apart from this, government जो है they start diverting their resources. Like if I will be talking about the world image, like India is also soft power. Definitely we are basically diverting our resources towards the Particular people who are not even the citizen of India. So right there मुझे देखने को मिलता है कि हमारे जो रिसोर्सेज हैं उनके ऊपर भी कॉम्प्रोमाइज होता है। फाइनली एक और चीज है कि आपके नेचुरल रिसोर्सेज जो हैं, like it can be food, it can be even the water, it can be land as well. Like even अभी क्या देखा हमने, ईडब्ल्यूएस के लिए जो फ्लैट्स थे, government is allotting them to the Rohingyas refugees. But what do you think, जो हमारी प्रधानमंत्री आवास योजना है उसमें जो अलॉटमेंट दिखाया जा रहा है कि everyone got home by 2022, जो टारगेट था वो तो फुलफिल नहीं हो पाया, बट सर्टेनली क्या हमारे रिसोर्सेज के ऊपर इस तरीके से बर्डन इंक्रीज नहीं होगा? क्या india के अंदर ऐसे लोग डिजर्विंग नहीं है जिसके ऊपर ये बात कर सकते हैं? तो सवाल ये नजर आता है कि यस, हमारे रिसोर्सेज के ऊपर भी बर्डन बढ़ता है। इंपॉर्टेंट चीज, introduction to the unknown culture which end up to the jeopardize with the locals. Obviously एक आपका क्या होगा, डेफिनेटली मुझे एक अननोन कल्चर जो है इंट्रोड्यूस करता हुआ नजर आता है। अब अगर ये सारे इंपैक्ट होते हैं तो मेरा सवाल सीधा सीधा ये है कि क्या india को refugee के लिए क्या प्रोविजन रखना चाहिए? आप लोग खुद बताएंगे कि क्या प्रोविजन india रख सकता है refugees के लिए। देखो, सबसे पहली सवाल आती है india की जब हम बात करते हैं तो india अपने आप को सॉफ्ट पावर की तरह देखता है, ठीक है। The lot of countries in the world जो कि अपने आप को पावर की तरह उभारना चाहते हैं और India is also one of them, and right there India see itself as a soft power. और अगर जब सॉफ्ट पावर का सवाल आता तो डेफिनेटली मुझे पता लगता कि india को इसके ऊपर काम करना चाहिए, बट स्टिल हमारे रिसोर्सेज को ज्यादा हम कॉम्प्रोमाइज ना करें, that we have to make sure. So right here definitely मेरे ऊपर बर्डन बढ़ता है रिसोर्सेज पे, but certainly we can totally deny for the refugees, क्योंकि they are also the human being on the basis of ethnicity, बिल्कुल फंडामेंटल राइट बनता है, बट इक्वली हमारी इंटरनल रिसोर्सेज, हमारी इंटरनल सिक्योरिटी, हमारा कल्चर जो india का, that is equally required to be protected, and that is a balance answer which is required even in your mains exam that you are going to wrote right there. Okay guys, then yes, one more important information, ये जो टॉपिक है that is more or less related to even your human geography as well. And geography की बात आती है तो ऑप्शनल ज्योग्राफी का कोर्स आपका स्टार्ट हो चुका है, and there you can join the course after using Kapil live code 12,499 only. अभी सिर्फ दो ही क्लासेस हुई हैं। If you are willing to go for the geography then ये definitely you must go, otherwise classes बढ़ेंगी तो डेफिनेटली आपका बर्डन बढ़ेगा। Yes, those people who want to create their foundation for the preparation, उनके लिए भी अभी विंडो ओपन है, but still it is going to close very soon. ये भी मंडे से क्लासेस आपकी स्टार्ट हुई हैं। कपिल लाइव का कोड यूज करेंगे, आपको एटीन ट्रिपल नाइन में कोर्स मिलेगा। एंड यस, शशांक सर से आपकी क्लासेस स्टार्ट हुई हैं, पॉलिटी से आपकी क्लासेस स्टार्ट हुई हैं, तो yes it is going to be a very smart handsome journey. Please start it and enjoy it. Thanks a lot.